Welcome to GLM institute. आज के इस वीडियो में आपको Hikvision I V M S four two double zero software के बारे में इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में बताया जा रहा है, जिसमें device को ऐड कैसे करना है, device को मेन व्यू से लाइव कैसे देखना है, और जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है group क्रिएट करना और उसको इंपोर्ट करना, उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। एट प्रेजेंट में हमारे सिस्टम पे, हमारे नेटवर्क में कितने एनवीआर या कितने एचवीआर कनेक्टेड है वो हम H S A D P tool से देख सकते हैं। एट प्रेजेंट में यहाँ पर seven one zero eight N I Q one M और seven two zero four H Q H I M, मतलब दो सिस्टम है। अब ये दोनों ही सिस्टम को मैं आपको इस सॉफ्टवेयर पर कनेक्ट करके दिखाऊंगा। अगर आप I V M S four two double zero software use करते हैं तो ऑटोमेटिकली किसी भी device का I P address यहाँ पर ट्रेस हो जाएगा। Go to device management, device management के ऑप्शन पे क्लिक करें और इसके बाद आपको यहाँ पर रिफ़्रेश करना है या फिर आपको online device पे क्लिक करना है। जैसे ही आप online device पे क्लिक करते हैं, ऑटोमेटिकली इस नेटवर्क में जितने भी device हैं वो सारे आपको दिख जाएंगे। टीपी लिंक राउटर, इससे मेरा लैपटॉप कनेक्ट है और यही राउटर पर ये दोनों सिस्टम कनेक्टेड है जो मैंने अभी आपको एस ए डी पी टूल पर दिखाए थे। एस ए डी पी टूल के बारे में यदि आप नहीं जानते हैं तो पहले मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, आप एस ए डी पी टूल पर जो वीडियो है उसको देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। Go to device management option and click online device. जितने भी device हैं यहाँ पर एक एक करके शो हो गए। दोनों के आईपी एड्रेसेस यहाँ पर शो हो रहे हैं, 192.168.1.101, 192.168.1.104। दोनों के मॉडल नंबर शो हो रहे हैं, फर्मवेयर एंड जो भी डिटेल्स हैं प्रोडक्ट की वो सारी कुछ यहाँ पर शो होगी। अब हमें एक एक करके दोनों को ऐड करना है। I V M S four two double zero इस सॉफ्टवेयर पर आप ट्रेनिंग ले रहे हैं, इस सॉफ्टवेयर के बारे में सब कुछ आज सीखने वाले हैं। Click the device and click the add option. यहाँ पर हम प्रोडक्ट का नाम देंगे, जैसे ये एनवीआर है एट सी एच एट चैनल का, तो एक शॉर्ट नेम यहाँ पर दे रहे हैं जो भी आप देना चाहें। इसके बाद प्रोडक्ट का यूज़र नेम और पासवर्ड जो भी है वो यहाँ पर आप फिलअप कर लीजिए। जैसे इसका यूज़र नेम है एडमिन और पासवर्ड है एडमिन वन टू थ्री। इसके बाद इंपोर्ट टू group पर क्लिक रख सकते हैं या फिर इसको रिमूव कर सकते हैं। This is optional. Synchronize time option, यानी कि ये आपके लैपटॉप के साथ सिंक्रोनाइज करे टाइम को या नहीं, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो जैसा है मैंने वैसे ही इसको छोड़ा। ऐड पे क्लिक करें, यहाँ पर ग्रीन ऑप्शन आ गया है, मतलब ग्रीन टिक आने का मतलब है कि हमारा device ऐड हो चुका है। एक और device मैं आपको ऐड करके दिखा रहा हूँ, सेकेंड को टिक कर रहे हैं।
और इसको भी ऐड करेंगे और यहाँ पर इसको नाम देंगे N V R eight four channel. ये फोर चैनल का है, इसलिए फोर चैनल यहाँ पे नाम दे रहा हूँ मैं। Whatever any name you can set. Password जो भी है admin one two three add कर लीजिए। ये भी ग्रीन हो गया। तो दोनों ग्रीन टिक आने का मतलब है कि हमारे दोनों device सक्सेसफुली ऐड हो चुके हैं। अब आपको लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर में इस तरह से एक बॉक्स बन के शो करेगा, उसको क्लिक करें और यहाँ पर मेन व्यू का जो बटन है उस पर क्लिक करें। वीडियो एप्लीकेशंस में main view, remote playback, data retrieval, reports, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। हमें मेन व्यू यानी लाइव देखना है तो मेन व्यू पे क्लिक करें। ये देखिए यहाँ पर N V R eight channel और N V R four channel, इनके अपने अपने कैमरे शो कर रहे हैं। इसके बाद मैं ग्रुपिंग के बारे में बताने वाला हूँ। अब यहाँ से आप एक टाइम में एक ही मशीन को देख पाएंगे, ये देखिए, और आपको हर बार इसको ऐड करना पड़ेगा, इसलिए group बनाना ज़रूरी है। At a time Hikvision I V M S four two double zero जो है वो फोर्टी एट फ्रेम्स को सपोर्ट करता है और बिगर स्क्रीन में आप जाएं तो सिक्सटी फोर फ्रेम्स को सपोर्ट करेगा। So in short this I V M S four two double zero application support sixty four division of application files. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए एक इसका फाइल शो कर रहा है, इसका फाइल शो कर रहा है। फाइल इन the sense जो भी कैमरे का टाइल है वो शो कर रहा है, ठीक है। तो दो कैमरे यहाँ पे शो कर रहे हैं। एट अ टाइम आप मैक्स टू मैक्स 64 कैमरास एक डिस्प्ले पर देख सकते हैं। अब मैं सेकंड वाला आपको बता रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पर प्ले के बटन पे क्लिक करेंगे, सारे के सारे एक साथ प्ले हो गए। Camera one, camera two, camera three and this is zero channel, जिस पर एक साथ चारों दिख रहे हैं। टाइल्स चेंज करेंगे और अगर आप ऐसा चाहते हैं कि एट अ टाइम आप एक दूसरे सिस्टम का भी व्यू देख सकते हैं तो अगेन आपको दूसरे सिस्टम को सिलेक्ट करना होगा और उसके जो भी कैमरे आपको प्ले करने हैं मैनुअली उसको सिलेक्ट करना होगा आपको। जैसे कि अभी मैं आपको एट चैनल का एक करके दिखा रहा हूँ, फर्स्ट कैमरा और ये सेकंड कैमरा, मतलब मैनुअली ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं या फिर डबल क्लिक कर सकते हैं आप। So at a time here we can able to see one two three four five six plus this zero channel. तो एट अ टाइम यहाँ पर छः कैमरे जो हमारे दो सिस्टम पर लगे हुए हैं, एन वी आर पर मैंने दो कैमरे लगाए हैं और जो एच we are system है वहाँ पे फोर कैमरास लगाए हैं। तो एट अ टाइम आप यहाँ पे कितना देख पा रहे हैं, छः देख पा रहे हैं। तो अगर आप सिर्फ उसको device को लाइव ऐड करके इस तरीके से यूज़ करेंगे तो एट अ टाइम आपको जितने भी कैमरे देखने हैं मैनुअली आपको ड्रैग एंड ड्रॉप या फिर उनको प्ले करना पड़ेगा यहाँ से प्ले बटन से, ठीक है। तो it's little bit difficult procedure. अब हम सीखते हैं ग्रुप कैसे बनाना है। ग्रुप बनाने का बेनिफिट ये हुआ कि वन टच पर आपके चॉइस के सारे कैमरे एक साथ प्ले हो गए। इसके लिए अगेन आप यहाँ पर क्लिक करें लेफ्ट हैंड साइड बॉक्स पर और device मैनेजमेंट पे क्लिक करें और यहाँ पर ग्रुप क्रिएट का एक ऑप्शन होता है device के नीचे की तरफ, ये देखिए device management, device and group. Group के बटन पे क्लिक करें और यहाँ से एक न्यू फ्रेश ग्रुप क्रिएट करेंगे हम। जैसे ऐड ग्रुप के बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और एक नाम दे देते हैं, जैसे G L M institute, G L M C C T V training institute, G L M C C T V camera training institute, और इसको मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ। सिलेक्ट द एनकोड चैनल. अब यहाँ से हमें वो सारे कैमरे सिलेक्ट करने हैं जो वन टच पे प्ले होने चाहिए। अब आप यहाँ देखिए एन वी आर एट चैनल और एन वी आर फोर चैनल, यानी कि टोटल जितने भी डिवाइसेस, मतलब एन वी आर या एच वी आर या डी वी आर आपके लगे हुए हैं उस नेटवर्क में, जो आपने ऑलरेडी ऐड करा रखे हैं, वो सारे यहाँ पर डिस्प्ले हो गए। मुझे एट चैनल के सिस्टम में से सिर्फ दो ही कैमरे प्ले कराने हैं, तो मैं इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा और फोर चैनल के सिस्टम से मुझे सिर्फ तीन कैमरे ही प्ले कराने हैं, तो मैं इन तीनों को ही सिलेक्ट करूँगा। जितने भी कैमरे आपको प्ले कराने हैं, मतलब एक ग्रुप बना रहे हैं, इन शॉर्ट एक ग्रुप बना रहे हैं, जैसे आप व्हाट्सअप का ग्रुप बनाते हैं उसमें मेंबर्स ऐड करते हैं, उसी तरह से यहाँ पर एक ग्रुप बन रहा है और ग्रुप में वो चैनल, सॉरी वो कैमरा आप ऐड कर रहे हैं जिनको आपको प्ले में रखना है। इंपोर्ट करेंगे, फिनिश, ग्रुप फिनिश। अब इस इंटरफेस से बाहर आते हैं हम और वापस हम मेन व्यू पे क्लिक करते हैं यहाँ पर। और अब हमारा जो ये ग्रुप था CCTV ट्रेनिंग वाला, G L M C C T V training group मैंने बनाया था, इसको मैं क्लिक करूँगा और प्ले करूँगा। देखिए जो हमने ग्रुप में सिलेक्ट किया था सिर्फ वही कैमरे यहाँ पर प्ले हो गए। One two three four five. आप देख रहे हैं GLM Institute की तरफ से बनाया हुआ एक बेहतरीन वीडियो जो hikvision I V M S four two double zero पर फोकस्ड है, जिसमें device को ऐड करने से लेकर लाइव देखने से लेकर ग्रुप बनाने तक के सारे स्टेज आपको बताए गए। रिमोट प्लेबैक करने के लिए रिमोट प्लेबैक पे आना है, जो भी कैमरे का आपको प्ले करना है फाइल उस पर क्लिक करें। इसके बाद यहाँ देखिए नीचे की तरफ ये लाइन बन के आएगी, इस लाइन को आप इस तरह से आगे करिए, जो भी टाइम का आपको फाइल प्ले करना है इस तरह से आगे करिए और यहाँ से फिर प्ले बटन पे क्लिक कीजिए, आपका फाइल ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा।
So I hope you understand completely all important topics from this IVMS 4200 application. कोई भी डाउट होने पर वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन टाइप कीजिए, आपको रिप्लाई ज़रूर आएगा। Thank you.